थर्सडे का दिन आ गया है, हम मिडल में पहुंच चुके हैं वीक के। जी हाँ, आज का जानते हैं पहले Weather Report और उसके बाद Horoscope हमारे अपने Pawan गुप्ता के साथ।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं ASTRO PAWAN। स्वागत है आपका हमारे इस प्रोग्राम में जिसमें हम बात करते हैं आपकी राशियों की। कैसा रहेगा आज का दिन आपके लिए, करेंगे चर्चा इसके ऊपर। उससे पहले शुरुआत करेंगे आज के पंचांग की। आज 29 OCTOBER 2020 दिन जो है वो वीरवार का रहेगा और शुक्ल पक्ष की जो है वो आज त्रयोदशी तिथि रहेगी। नक्षत्र जो है उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र रहेगा। चंद्रमा जो है वो आज मीन राशि में गोचर करेंगे और राहु काल का जो समय है वो दोपहर के दो बजकर उन्नीस मिनट से लेकर दोपहर के तीन बजकर उनासी मिनट तक जो है वो रहेगा। तो आइए शुरुआत करते हैं आपकी राशियों से। सबसे पहले बात करेंगे मेष यानी कि Aries राशि की। Aries राशि की अगर बात करूं तो चंद्रमा की स्थिति थोड़ी सी आपको चिंता परेशानी आज कर सकती है, तो इस बात का थोड़ा सा ज़रूर ध्यान दें। कहीं ना कहीं सुख में कमी, और अगर आप कोई प्रॉपर्टी बाय करना चाहते हैं या कुछ लेने वाली है तो उसमें थोड़ा सा रुक जाएं। कोई वाहन बाय करना चाहते हैं अभी उसमें थोड़ी सी वेट करें तो ये आपके लिए अच्छा रहेगा। आगे बात करते हैं Taurus यानी कि वृष राशि की। वृष राशि वालों के लिए अगर बात करूं तो चंद्रमा की स्थिति वो चंद्रमा काफ़ी आपको लाभ देने वाला होगा। आज मेहनत करेंगे लाभ भी प्राप्त होगा। मेहनत से ही आपके सारे कार्य जो है वो पूर्ण होंगे। शनि भी आपके भाग्य स्थान में भाग्य आपका साथ देने वाला होगा। हर कार्य करने को आप सक्षम रहेंगे। बस एक बात का एक बात की शर्त है कि आपने लेजी नहीं होना। हर कार्य को करें और उसके इसमें सफलता आपको ज़रूर मिलेगी। आगे बात करते हैं Gemini यानी कि मिथुन राशि की। मिथुन राशि वालों के लिए बात करूं, चंद्र और मंगल की युति आपके दशम भाव में बहुत ही अच्छी स्थिति है। कामकाज के लिए बहुत अच्छा है। अगर आप प्रमोशन के लिए अप्लाई करना चाहते हैं या कोई नई जॉब के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो बिल्कुल किया जा सकता है। समय आपके लिए फेवरेबल रहेगा। थोड़ा सा बस इस बात का ध्यान रखें कि थोड़ा खर्चा ज़रूरत से ज़्यादा हो सकता है। थोड़ा खर्चों पे नियंत्रण ज़रूर रखें, कहीं ना कहीं फालतू खर्चे होते हुए दिखाई दे रहे हैं। आगे बात करते हैं Cancer यानी कि कर्क राशि की। कर्क राशि वालों के लिए बात करूं तो भाग्य आपका साथ देने वाला होगा। कामकाज की स्थिति आपकी काफ़ी बेहतर होगी और मेहनत से भाग्य से आपका जो है वो आ, कोई नया कार्य भी आज आपका बन सकता है। अगर आपने कोई जॉब अप्लाई की हुई है तो उसमें पॉजिटिव आपको जो है वो रिजल्ट मिलने के योग दिखाई दे रहे हैं। कामकाज की स्थिति भी बहुत अच्छी जो है वो दिखाई दे रही है। बस थोड़ा सा क्योंकि चंद्रमा है, सॉरी सूर्य जो है वो चतुर्थ भाव में थोड़ा सा पिता की सेहत को ध्यान रखने की जरूरत रहेगी क्योंकि चंद्रमा नीच के चल रहे हैं। आगे बात करते हैं Leo यानी कि सिंह राशि की। सिंह राशि वालों के लिए बात करूँ तो थोड़ी सी जो स्थिति है वो चिंताजनक दिखाई दे रही है आज, क्योंकि आ, कहीं ना कहीं नुकसान, पैसे का नुकसान या हॉस्पिटल पे खर्चा, कुछ इस प्रकार के जो है वो खर्चे होते हुए दिखाई दे रहे हैं। कहीं कोर्ट कचहरी के चक्करों में ना फंसे, ना किसी की उलझन में उलझे, नहीं तो आपको कोर्ट कचहरी के खर्चे भी आ सकते हैं। तो आगे बात करते हैं Virgo यानी कि कन्या राशि की। कन्या राशि वालों के लिए बात करूं तो जो स्थिति आपकी पति पत्नी में मतभेद चल रहे थे उसमें भी काफ़ी सुधार होता हुआ दिखाई दे रहा है। स्थिति जो है वो काफ़ी आपके लिए फेवरेबल रहेगी। कामकाज की स्थिति भी बहुत अच्छी रहेगी।
दूर दराज की यात्राएं की जा सकती हैं जो आपके लिए लाभप्रद रहेंगी। आगे बात करते हैं Libra यानी कि तुला राशि की। तुला राशि वालों के लिए बात करूं तो स्थिति कामकाज की बहुत ज़्यादा अच्छी दिखाई नहीं दे रही है। कामकाज कहीं ना कहीं हो सकता है रोग के कारण या शत्रु आपकी काम में अड़चन अड़ा दें। हो सकता है आपको प्रमोशन मिलते मिलते भी रुक जाए और कहीं ना कहीं आपके जो सहयोगी हैं, जो आपसे ईर्ष्या करते हैं, जो आपसे जेलस करते हैं, वो कहीं ना कहीं अपनी टांग बीच में फंसा दें, जिसके कारण आपको नुकसान हो सकता है। बनते बनते जो आपके कार्य बिगड़ते हुए आज दिखाई दे रहे हैं, थोड़ा सा इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखने की ज़रूरत रहेगी। आगे बात करते हैं Scorpio यानी कि वृश्चिक राशि की। वृश्चिक राशि वालों के लिए बात करूँ तो स्थिति जो है वो काफ़ी अच्छी दिखाई दे रही है, क्योंकि चंद्रमा की पोजीशन बहुत अच्छी रहेगी। बस थोड़ा सा खर्चों पे नियंत्रण और जो है कामकाज की स्थिति थोड़ी सी खराब हो सकती है। कहीं ना कहीं गवर्नमेंट सेक्टर से आपको नुकसान हो सकता है। सरकारी कार्य अगर आपका कोई पेंडिंग पड़ा है तो उसको अभी शुरू ना करें, नहीं तो आपको नुकसान कर सकता है। आगे बात करते हैं SAGITTARIUS यानी कि धनु राशि की। धनु राशि वालों के लिए बात करूँ तो माता की सेहत के लिए बहुत अच्छा है। अगर माता की सेहत में कोई दिक्कत परेशानी चल रही थी तो उसमें काफ़ी सुधार होगा। अपने लिए भी ये बहुत अच्छा रहेगा। कोई नया कार्य करना चाहते हैं, कुछ हो सकता है कोई बिजनेस नया स्टार्ट करें, किसी न किसी प्रकार की जो है आप एडिशन कर सकते हैं। नौकरी में भी जो है कहीं लड़के जो है वो क्या कहते हैं लेडीज़ की तरफ से थोड़ा सा ज़रूर ध्यान रखें, स्त्रियाँ जो है वो आपकी टांग खींच सकती हैं जॉब पे। आगे बात करते हैं capricorn यानी कि मकर राशि की। मकर राशि वालों के लिए अगर बात करूं तो भाग्य साथ ज़्यादा साथ देने वाला नहीं है, मेहनत ज़रूरत से ज़्यादा दिखाई दे रही है और सरकारी कामों से भी नुकसान होता हुआ दिखाई दे रहा है। थोड़ा सा सरकार की तरफ से बचें, गाड़ी ध्यान से चलाएं, नहीं तो कहीं ना कहीं फाइन हो सकता है। किसी न किसी प्रकार का जो है सरकारी जो खर्चा आपको आ सकता है, तो इसका थोड़ा सा ज़रूर ध्यान दें। आगे बात करते हैं aquarius यानी कि कुंभ राशि की। कुंभ राशि वालों के लिए अगर बात करूं तो चंद्रमा की पोजीशन थोड़ी सी अच्छी दिखाई दे रही है। घर परिवार में माहौल जो है वो अच्छा हो सकता है, खुशी का माहौल होगा और मिल बैठ के अपना जो है वो समय व्यतीत करें, आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। धार्मिक स्थान पे ज़रूर यात्रा करें, धर्म धार्मिक स्थान पर माथा टेक के अगर जाएंगे तो आपके हर कार्य पूर्ण होंगे। सूर्यदेव को जल चढ़ाएं और ओम घृणी सूर्याय नमः का पाठ करते हुए सूर्यदेव को जल दें और उनसे क्षमा प्रार्थना करें। आगे बात करते हैं pisces यानी कि मीन राशि की। मीन राशि वालों के लिए बात करूं तो चंद्रमा की पोजीशन लगन में ही बहुत अच्छी बनी हुई है। मंगल भी आपका बहुत ही बढ़िया रहेगा। आर्थिक स्थिति की अगर बात करूं तो ये बहुत शुभ रहेगी। कामकाज की स्थिति भी काफ़ी जो है वो शुभ रहेगी, बस थोड़ी सी कहीं ना कहीं लिटिगेशन हो सकती है गलत कार्यों में, और कोई भी पेपर वर्क साइन करते हुए उसको दो बार ज़रूर पढ़े, नहीं तो क्या है वो आपको नुकसान कर सकती है। तो कल फिर मिलेंगे आपकी राशियों को लेकर, तब तक के लिए नमस्कार।